ग्रंथों में लिखा गया है कि यदि मनश्य मोन रहना सीख ले तो उसकी अधिकान समसाएं सुवयम ही समाप्त हो जाती हैं और सत्य में मौन में बड़ी शक्ती होती है बड़ा बल होता है किन्टु ओबल किस काम का जो समय आने पर आपके काम ही ना आई क्या सदा मोन रही ना उच्चित है नहीं इतिहास साक्षी है संसार में अधिक विपद आये इसलिए आई क्योंकि समय पढ़ने पर मनुष्य उसका विरोध नहीं कर पाया मौन रहा यदि मौन रहे ना शस रहे तो उसका सही समय पर उपयोग करना भी आवश्यक है यदि अकारण मौन रहोगे तो बुरे तत्व उससे सहमती समझ लेते हैं फिर दीरे दीरे वो आपका स्वफाव बन जाता है आपका अभ्यास हो जाता है और फिर आपका वित्तित्व एक साधारन से पाशान के बांति बन जाता है अपनी वानी का अवशकता पढ़ने पर सदुपयोग कीजिए वानी को कवश में रखना है और कब मोन नहीं रहना है इससे भी अधिक महत्व पुर्ण है ए समझना की उसे कब तोड़ना है राधे राधे